जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह हाजिर हूँ आप सभी के सामने महत्वपूर्ण संगठन की क्लास लेके। तो कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास एक प्यारे से motivation कोट के साथ कि खुद के सपनों के पीछे इतना भागो कि खुद के सपनों के पीछे इतना भागो, इतना भागो कि तुम्हें पाना लोगों के लिए मात्र सपना बनकर रह जाए। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, आज कवर करने जा रहे हैं महत्वपूर्ण संगठन। अब महत्वपूर्ण संगठन में हमें क्या-क्या पढ़ना है एक बार ब्रीफ इंट्रोडक्शन उसका दे देती हूँ, देन एक एक चीज को आज हम डिटेल में कवर करने का प्रयास करेंगे। जैसे कि बात करें ब्रिक्स की, ब्रिक्स को डियर आज हम डिटेल में जानेंगे कि जो इसकी संकल्पना थी ये किसने दी, इसमें कितने देश शामिल हैं, इन सब पे अच्छे से विस्तार से हम चर्चा करेंगे। देन डियर मैंने लिया है एससीओ। आप सभी को अगर आपने पीवाईक्यू देखे होंगे तो एससीओ से भी 100% क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो एससीओ को कवर करेंगे। देन डियर हम करेंगे डब्ल्यू एच ओ को कवर, नाटो को, यूएनईपी को कवर करेंगे, बिमस्टेक को कवर करेंगे, डब्ल्यू टी, डब्ल्यू टी ओ को कवर करेंगे और एडीबी और नाटो को भी हम साथ में कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं डियर आज की क्लास। पहले ही हम समझेंगे ब्रिक्स को। क्या समझेंगे हम ब्रिक्स को? तो ये क्या है डियर, आप सभी को पता होगा, ये है महत्वपूर्ण संगठन। क्या डियर? ये है महत्वपूर्ण, ये है डियर महत्वपूर्ण संगठन। और ये डियर बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यहाँ से करंट से भी क्वेश्चन बनता है, करंट से कैसे बनता है और स्टैटिक से कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, साथ साथ वो भी मैं आपको बताते हुए चलूंगी। तो धैर्यपूर्वक क्लास को सुनना है और अंत तक कक्षा में जुड़े रहना है सभी को। और कक्षा अच्छी लगेगी सभी को तो क्या करना है, एक दूसरे को आपको कक्षा को शेयर करना है ताकि सभी की हम मदद कर पाए। तो डियर जैसे हम बात करें ब्रिक्स की, डायरेक्ट यहाँ से state level PCS, Uttar Pradesh PCS में क्वेश्चन बना था कि भाई जो ब्रिक्स है इसकी संकल्पना किसने दी। क्या डियर, जो ब्रिक्स है इसकी संकल्पना किसने दी थी? तो डियर आपको ध्यान में रखना है <coughs> ब्रिक्स की जो संकल्पना है वो दी थी प्रसिद्ध अर्थशास्त्री जिम ओ नील ने। किसने? ब्रिक्स की अगर आपसे पूछ ले कि भाई ब्रिक्स की संकल्पना किसने दी थी तो आप क्या लगाएंगे? जिम ओ नील। क्या? जिम ओ नील ने। देन डियर अगर पूछ ले कि भाई ब्रिक्स का फोर्टीन्थ नंबर का मतलब कि चौदहवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था सन 2022 में, तो डियर ये हुआ था चाइना में। कहाँ पर? चाइना में। <coughs> कहाँ पर हुआ था डियर? ये हुआ था चाइना में। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई चौदहवां शिखर सम्मेलन बताइए ब्रिक्स का कहाँ पर हुआ था, तो डियर ये हुआ था चाइना में। अगर पंद्रहवां पूछ ले, पंद्रहवां सन 2023 में हुआ था। ये काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी सन 2023 चल रहा है तो कई बार स्टेट लेवल पीसीएस में आ, मतलब एक साल पहले का भी पूछ लेते हैं, जैसे 22 का पूछ लेंगे और 23 का, 23 का तो महत्वपूर्ण है ही, साथ साथ हमें 22 का भी करना है। 22 का कहाँ पर हुआ था? ब्रिक्स शिखर सम्मेलन चौदहवां कहाँ पर हुआ था डियर? तो आपको ध्यान में रखना है ये हुआ था चाइना में। कहाँ पर हुआ था? चाइना में। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था, तो डियर आप आंसर क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे साउथ अफ्रीका में। कहाँ पर? साउथ, साउथ अफ्रीका में। क्वेश्चन घुमा फिरा के कैसे दे सकते हैं? आपको ये पूछ सकते हैं कि भाई सन 2022 में चाइना में ये ब्रिक्स का कौन से नंबर का शिखर सम्मेलन था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो आप क्या लगाएंगे कि भाई फोर्टीन्थ नंबर का था, चौदहवां शिखर, शिखर सम्मेलन था सन 2022 में, जो कि हुआ था चाइना में। देन आपसे पूछ सकते हैं कि भाई सन 2023 में यूएसए में जो ब्रिक्स का, ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन हुआ था ये कौन से नंबर का था, तो डियर संख्या भी आपको याद में रखनी है, ये था पंद्रहवें नंबर का। कौन से नंबर का था? ये था पंद्रहवें नंबर का। अब हमने ये तो जान लिया करंट की जानकारी कि भाई जो फोर्टीन्थ नंबर का शिखर सम्मेलन था ये कहाँ हुआ था, ये चाइना में हुआ था। और अगर हम पंद्रहवें की बात करें तो ये हुआ था हम, अ, मतलब साउथ अफ्रीका में। कहाँ पर हुआ था डियर? ये हुआ था साउथ अफ्रीका में। अब बात करते हैं हम कि भाई हमें मैम ने ब्रिक्स की इतनी जानकारी दे दी कि भाई जो ब्रिक्स की संकल्पना है ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री जी, अ, जिम ओ'नील ने दी थी और इसका शिखर सम्मेलन भी करंट का मैम ने बता दिया। अब अपने को ये तो पता ही नहीं जो ये ब्रिक्स है ये है क्या, इसमें कौन-कौन सी कंट्री शामिल है। तो डियर आपको ध्यान में रखना है जो ब्रिक्स है इसमें कौन-कौन सी कंट्री शामिल है। बी से ब्राजील, कौन सी कंट्री शामिल है? ब्राजील, आपको ध्यान में रखना है इसमें ब्राजील शामिल है। देन आर से क्या? रसिया, आर से क्या डियर? रसिया, आपको ध्यान में रखना है रसिया। सी, आई से डियर इंडिया, इंडिया भी इसमें शामिल है, आपको ध्यान में रखना है। सी से क्या डियर? चाइना। और एस से डियर साउथ अफ्रीका। ठीक है डियर, आपको ध्यान में रखना है जो ब्रिक्स है इसमें कौन कौन सी कंट्री शामिल है। बी से क्या? ब्राजील, बी से क्या? ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका को बाद में शामिल किया गया। चलिए अब इसका कुछ इतिहास जान लेते हैं कि क्या स-, पहले से ही ये ब्रिक्स था या पहले ब्रिक था फिर बाद में ब्रिक्स हुआ। तो इसके, अ, मतलब इतिहास को भी हम जानते हैं कि कैसे ब्रिक, ब्रिक्स से ये ब्रिक्स हुआ। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं डियर वर्ष सन 2009 की। वर्ष सन 2009 में रशिया में येकेट्सबर्ग में रिक्स आर आई सी सम्मेलन, मतलब कि पहले ये रिक था, इसमें कौन-कौन शामिल था? रसिया, इंडिया और चाइना, पहले तीन ही शामिल थे। फिर बात करते हैं सन 2010 की। सन 2010 में ब्राजील के ब्राजीलिया में ब्रिक्स सम्मेलन हुआ, तो इसमें चाइना को भी क्या, चाइना तो पहले था बी, इसमें ब्राजील को शामिल कर लिया गया। देखिए पहले क्या था, सन 2009 में रशिया में क्या हुआ था, येकेट्सबर्ग में सम्मेलन हुआ था। इसमें क्या था, ये रिक्स था, मतलब कि रसिया, इंडिया, चाइना ही शामिल थे। फिर सन 2010 में ब्राजील के ब्राजीलिया में सम्मेलन हुआ, उसमें क्या हो गया, ब्रिक्स हो गया, मतलब कि ब्राजील को भी ऐड कर लिया गया। Then dear बात करें सन 2011 की, तो इसमें चाइना की सानिया सिटी में ब्रिक्स सम्मेलन हुआ। तो जब ब्रिक्स सम्मेलन हुआ, ब्रिक्स का क्या मतलब है कि भाई इसमें साउथ अफ्रीका को भी शामिल कर लिया गया। कब? ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि भाई ब्रिक में साउथ अफ्रीका को कब शामिल किया गया, तो आप क्या लगाएंगे, सन 2011 में। कब डियर? सन 2011 में जो जब चाइना के सानिया सिटी में सम्मेलन होता है ना इनका, जैसे अभी फिफ्टींथ नंबर का सम्मेलन कहाँ पर हुआ है, साउथ अफ्रीका में, तो पहले से ही सम्मेलन होते हैं। तो जब सानिया, चीन के सानिया सिटी में सम्मेलन हुआ था, तो फिर इसमें क्या साउथ अफ्रीका को भी शामिल कर लिया गया। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ये डियर मैंने आपको करंट का भी बता दिया और इसका इतिहास कैसे ये रिक्स, रिक्स से ब्रिक्स हुआ मैंने वो भी बता दिया। चलिए फटाफट से अब इसकी फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। देखिए बात करें ब्रिक्स की, अगर आपसे पूछ ले ब्रिक्स की संकल्पना किसने दी, तो आप लगाएंगे जी जिम ओ नील ने। ब्रिक्स की संकल्पना जिम ओ नील ने दी। बात करें कि भाई चौदहवां शिखर सम्मेलन ब्रिक्स का कहाँ पर हुआ, तो डियर आप लगाएंगे तेईस चौबीस जून सन 2022 को। अगर पूछ ले कि भाई कहाँ पर हुआ, तो डियर आप लगाएंगे चाइना। Then पंद्रहवां शिखर सम्मेलन, ब्रिक्स का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन सन 2023 ये कहाँ पर संपन्न हुआ, तो डियर ये हुआ है साउथ अफ्रीका में। इसका इतिहास भी बता दिया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट में मूव करते हैं, बात करते हैं डियर एससीओ की। किसकी बात करते हैं? एससीओ की बात करते हैं। इसकी फुल फॉर्म क्या है? एससीओ की डियर फुल फॉर्म है शंघाई कॉर्पोरेशन organization. क्या? शंघाई कॉर्पोरेशन organization इसकी फुल फॉर्म है। बात कर हिंदी में शंघाई सहयोग संगठन, ये अंग्रेजी में हो गया, हिंदी में क्या है? शंघाई सहयोग संगठन इसकी मतलब कि हिंदी में इसको कहा जाता है। अंग्रेजी में क्या है? शंघाई कॉर्पोरेशन organization, ठीक है। मतलब तो वही है, शंघाई तो सेम है, कॉर्पोरेशन का मतलब होता है सहयोग और organization का मतलब होता है डियर संगठन। अब बात करते हैं डियर इसका प्रारंभिक नाम। एससीओ को पहले शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। जो एससीओ है इसको पहले किस नाम से जाना जाता था? इसको जाना जाता था शंघाई फाइव के नाम से। अब ये ऐसा क्यों जाना जाता था? क्योंकि इसमें डियर पहले पांच कंट्री शामिल थी। ये कौन कौन सी थी वो भी अभी मैं आपको बताऊंगी। चीन का प्रसिद्ध शहर व वाणिज्यिक केंद्र जो ये संघाई था, आप सोचेंगे कि भाई ये संघाई क्या है, संघाई पांच के नाम से जाना जाता था। संघाई क्या है डियर? ये चीन का प्रसिद्ध शहर व वाणिज्यिक केंद्र था। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब हमें ये पता होना चाहिए डियर, डायरेक्ट क्वेश्चन बना था यहाँ से स्टेट लेवल पीसीएस में कि भाई एससीओ की स्थापना कब हुई। क्या एससीओ की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पिचानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में या उन्नीस सौ सत्तानवे में? तो डियर आपको ध्यान में रखना है जो एससीओ है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1996 में, मतलब कि उन्नीस सौ छियानवे में। कब? शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी डियर? उन्नीस सौ छियानवे में। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब इसमें शामिल कौन-कौन था? जो एससीओ था, जो जब इसकी स्थापना हुई 1996 में, तो इसमें कौन-कौन सी कंट्री शामिल थी, अभी मैं उन पे चर्चा करूंगी। इसमें डियर चीन एवं रसिया, चीन भी शामिल था, रसिया भी, प्लस इसके साथ मैंने पांच बताई ना, तीन मध्य एशियाई देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। अगर आपसे कभी पूछ ले कि भाई जो एससीओ है इसकी स्थापना कब हुई और किसने मिलकर की थी, तो आप क्या लगाएंगे भाई स्थापना हुई थी 1996 में, मतलब कि उन्नीस सौ छियानवे में। और इसमें कौन-कौन से मतलब देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी? चीन प्लस रसिया और तीन मध्य एशियाई देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। अभी हमने बात की थी कि भाई संघाई फाइव ने मिलकर जो एससीओ है इसकी स्थापना की थी और इसलिए इसको संघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। अब संघाई फाइव में कौन-कौन सी कंट्री शामिल थी उन पे चर्चा करते हैं। डियर बात करते हैं संघाई फाइव की। किसकी? संघाई फाइव की। तो इसमें कौन-कौन शामिल था? चीन। कौन डियर? चीन। सेकंड रसिया मतलब कि रूस, थर्ड कजाकिस्तान, then Kyrgyzstan और तजाकिस्तान। ये चीज डियर आपको ध्यान में रखनी है। कौन कौन शामिल था? डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई संघाई पांच में कौन कौन सी कंट्री शामिल थी। तो चीन तो आपको याद रहेगा, रसिया भी याद रहेगा। और जो हम बात कर रहे थे ना तीन मध्याई एशियाई देशों की, वो कौन कौन से, उन पे कंफ्यूजन हो रहा था कि भाई दो तो याद है कि भाई चाइना और रसिया, पर तीन ये जो ये मध्य एशियाई कंट्री है वो अपने को याद नहीं है। तो तीन आपको ध्यान में रखना है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। कौन सी? कजाकिस्तान तान तान वाली हैं, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। ये संघाई फाइव में शामिल थी और इन्होंने ही क्या की थी, इन्होंने और जो मध्य एशियाई कंट्री होगी ना ये, इन्होंने और चाइना और रसिया ने मिलकर क्या किया था, एससीओ की स्थापना की थी। कब की थी? उन्नीस सौ छियानवे में की थी। ये आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि भाई एससीओ में चेंज सन दो हजार सन दो हजार एक में उज्बेकिस्तान को भी शामिल कर लिया गया। यहाँ से डियर कैसे क्वेश्चन बनता है कि एससीओ में, एससीओ में उज्बेकिस्तान को कब शामिल किया गया? तो डियर आपको सन याद रखनी है, सन 2001 में। क्या डियर? सन 2001 में एससीओ में उज्बेकिस्तान को भी शामिल कर लिया गया। ये भी क्या है? ये भी मध्य एशियाई कंट्री है। क्या ये भी क्या है डियर? मध्य एशियाई कंट्री है। तो अब ये कितनी हो गई थी सन 2001 में? ये हो गई थी छह। सन 2001 तक अगर क्वेश्चन बनता कि भाई वर्तमान में बताइए जो एससीओ है इसमें कितनी मेंबर कंट्री शामिल है, तो आप क्या लगाते छह, लेकिन वर्तमान में और ऐड हुई है, वर्तमान में दो और ऐड हो गई है, उन पे भी चर्चा कर लेते हैं। अब इसका उद्देश्य क्या है डियर, आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई जो ये एससीओ है, शंघाई कॉरपोरेशन organization, इसका एम, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब कि इसका उद्देश्य क्या है। तो डियर ये आपको अच्छे से माइंड में बैठा लेना है। इसका उद्देश्य आर्थिक एवं राजनीतिक सहयोग। क्या है एससीओ का उद्देश्य क्या है डियर? आर्थिक एवं राजनीतिक सहयोग करना इसका उद्देश्य है। अब बात करते हैं कि भाई जो एससीओ है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। तो डियर आपको ध्यान में रखना है एससीओ का हेडक्वार्टर है बीजिंग में। कहाँ पर डियर? बीजिंग में। ये आपको ध्यान में रखना है। हेडक्वार्टर से भी डियर एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। अगर आपसे पूछ ले कि भाई एससीओ का हेडक्वार्टर बताइए कहाँ पर है, जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड में है, बीजिंग में है या फिर भारत में, ऐसे करके चार ऑप्शन दे दे तो आप क्या लगाएंगे कि भाई एससीओ का जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, ये है बीजिंग में। कहाँ पर है डियर? ये है बीजिंग में। ये आपको ध्यान में रखना है। अभी अगर वर्तमान में मेंबर कंट्री पूछ ली जाए कि भाई एससीओ की वर्तमान में आप मेंबर कंट्री बताइए कितनी है, तो डियर वर्तमान में है आठ। क्या है, कितनी है? आठ। ये आपको ध्यान में रखना है। और नवीनतम एक को और ऐड कर लिया गया है ईरान को भी। अगर ईरान ऑप्शन में हो ना कि भाई एससीओ में नवीनतम देश को शामिल किया गया है, ये कौन सा है, ईरान, उज्बेकिस्तान, ऐसे करके चार ऑप्शन में दिया, दिया हो आपको, तो आप क्या लगाएंगे? ईरान। ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं कि भाई एक बार ऐसे यूपीएससी में क्वेश्चन बना था डियर कि एससीओ में भारत को क्या एससीओ क्या भारत एससीओ की मेंबर कंट्री है या नहीं, तो आपको ध्यान में रखना है एससीओ, एससीओ भारत जो है एससीओ की मेंबर कंट्री अब है, क्योंकि जो भारत है इसको ऐड कर लिया गया है एससीओ में। कब किया गया है, क्वेश्चन ऐसे बनेगा, भारत, भारत को एससीओ में कब शामिल किया गया, तो डियर आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन दिए होंगे चार, एक देंगे सन 2016 में, एक देंगे सन 2015 में शामिल किया गया, एक देंगे सन 2017 में शामिल किया गया, एक देंगे आपको सन 2018 में शामिल किया गया। तो डियर आपको ध्यान में रखना है एससीओ में भारत को सन 2017 में शामिल कर लिया गया है। कब? सन 2017 में। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी, स्टेट लेवल पीसीएस में भी, यहाँ तक कि डियर यूपीएससी में भी यहाँ से स्टेटमेंट में करके क्वेश्चन बना था। तो ये आपको अच्छे से माइंड में बैठा लेना है कि जो जो मैंने पॉइंट बताए हैं, पहले कितनी कंट्रीज में शामिल थी, किसने स्थापना की, वर्तमान में कितनी है, नई कंट्री कौन सी बनी है, ये सब आपको अच्छे से बैठा लेना है। भारत एससीओ का कब सदस्य बना या कब भारत को एससीओ में शामिल किया गया, ये भी आपको अच्छे से, मैं बोल रही हूँ ना फोकस करके डियर इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि एससीओ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। चलिए अगर बात करें इसकी बैठक की, अगर पूछ लिया जाए सन 2022 में एससीओ की बैठक कहाँ पर की गई थी, तो डियर आपको ध्यान में रखना है सन 2022 में एससीओ की बैठक हुई थी समरकंद उज्बेकिस्तान में, और यहाँ से स्टेट लेवल पीसीएस में करंट अफेयर में क्वेश्चन बना था। तो डियर आपको अच्छे से याद कर लेना है, अगर सन 2022 में पूछे ना तो आपको लगाना है उज्बेकिस्तान। सन 2023 क्योंकि करंट की न्यूज है ये, अगर पूछ ले कि भाई सन 2023 में एससीओ की अध्यक्षता किसने की, तो डियर आप लगाएंगे भारत ने। आ, मैंने करंट में आपको कितनी बार कराया है कि भाई एससीओ की और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार कौन करने जा रहा है, अपना प्यारा भारत। तो ये एससीओ और जी ट्वेंटी दोनों आपको याद रखना है। एससीओ आ जाए और जी ट्वेंटी आ जाए ना सन 2023 में कौन अध्यक्षता करेगा इसकी, तो आपको क्या लगाना है, भारत। क्या लगाना है, भारत। तो ये चीज आपको अच्छे से माइंड में बैठा लेनी है। आपको, आप किसी भी डियर मैं ये बोल रही हूँ, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी क्यों ना करें, यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि संगठन से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। हम जीके भी साथ साथ कवर कर रहे हैं, मतलब स्टैटिक भी कवर कर रहे हैं, और करंट में इनके सम्मेलन कहाँ पर हुए वो भी हम साथ साथ कवर करते हुए चल रहे हैं। तो सभी बच्चे ये ना समझे कि मैम तो सिर्फ स्टेट लेवल पीसीएस को फोकस करके चल रही है, डियर ऐसा कुछ नहीं है, मैं सब बच्चों को फोकस करके चल रही हूँ। किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, SSC, CGL, CPU, CHSL और अपने दिल्ली पुलिस के एग्जाम होते हैं, कांस्टेबल के, एसआई के, और यूपी पुलिस के एग्जाम होते हैं वहाँ के कांस्टेबल के, एसआई के, यहाँ तक कि एमटीएस को भी ये जो मैं क्लास करवा रही हूँ पॉलिटी की स्टार्ट कराई है डियर, उसमें राष्ट्रपति करा दिया है, और अपने आज महत्वपूर्ण संगठन ऐसे करके जो मेरे को लग रहा है ना जहां जहां से क्वेश्चन बनते हैं तो हम वो कवर करते हुए चल रहे हैं। और करंट अफेयर की भी डेली क्लास हो रही है, तो सभी को देखना है ए टू जेड, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं गवर्नमेंट जॉब के, तो सभी को ये क्लास हेल्प करेगी। तो कोई भी मेरे को ये टैग नहीं देगा कि मैम तो सिर्फ अपने स्टेट लेवल पीसीएस को ही फोकस करके चल रहे हैं। तो आपको डियर ये अच्छे से सारी चीजें I think समझ में आ गई होगी। चलिए फटाफट से एक बार रिवीजन कर लेते हैं एससीओ की भी। अगर बात करें एससीओ, एससीओ की फुल फॉर्म आपसे पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे संघाई, संघाई कॉर्पोरेशन organization. क्या है? ऐसे सिंपल है, संघाई, सी से कॉर्पोरेशन और ओ से organization. क्या है एससीओ की full form? Shanghai corporation organization. Hindi में क्या? संघाई सहयोग संगठन। अगर बात करें कि भाई प्रारंभिक नाम क्या था, एससीओ का प्रारंभिक नाम क्या था, तो संघाई फाइव के नाम से इसको जाना जाता था। संघाई फाइव के नाम से क्यों? क्योंकि इसमें पहले पांच कंट्री शामिल थी, इसलिए संघाई फाइव के नाम से जाना जाता था। चीन का प्रसिद्ध शहर व वाणिज्यिक केंद्र है संघाई। देन अगर बात करें स्थापना की, भाई एससीओ की स्थापना बताइए कब हुई, तो डियर आप लगाएंगे उन्नीस सौ छियानवे में। एससीओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। और इसकी मतलब स्थापना किसने की थी? चीन, रसिया प्लस जो तीन तीन मध्य एशियाई देशों ने मिलकर स्थापना की थी। चीन और रसिया तो आपको अगर पूछ ले कि भाई संघाई फाइव में कौन कौन सी कंट्री शामिल है, तो आप क्या लगाएंगे? चाइना, रशिया तो आपको पता है। तीन जो मध्य एशियाई देश हैं उनको बताती हूँ अगेन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान ने मिलकर संघाई फाइव मतलब कि एससीओ की स्थापना की थी। देन डियर सन 2001 में कौन शामिल हो गया था? उज्बेकिस्तान शामिल हो गया था। फिर ये कितनी कंट्री हो गई थी? छह हो गई थी। देन अगर बात करें कि भाई जो एससीओ है इसका उद्देश्य क्या है? आर्थिक एवं राजनीतिक सहयोग। क्या है उद्देश्य? आर्थिक एवं राजनीतिक सहयोग इसका उद्देश्य है। बात करते हैं हेडक्वार्टर की कि भाई एससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो डियर आप ध्यान में रखेंगे बीजिंग में। एससीओ का headquarter Beijing. Then member country वर्तमान में कितनी है? अगर आठ आए तो आठ लगानी है। अगर पूछ ले कि भाई नवीनतम मेंबर कंट्री कौन सी है और ईरान ऑप्शन में दिया हो तो डियर आप ईरान को ही टिक लगाएंगे। देन अगर पूछ ले कि भाई भारत एससीओ में कब शामिल हुआ, तो आप लगाएंगे सन 2017 में। भारत डियर एससीओ में सन 2017 में शामिल हुआ था। ये चीज आपको अच्छे से माइंड में बैठा लेनी है। देन पूछ ले कि भाई सन 2022 में एससीओ की बैठक कहाँ पर हुई थी, तो डियर आपको ध्यान में रखना है समरकंद में। और समरकंद कहाँ पर है? उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान के समरकंद में एससीओ की सन 2022 की बैठक संपन्न हुई थी। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सन 2023 में पूछ ले कि भाई एससीओ की अध्यक्षता सन 2023 में कौन करने जा रहा है या किसने की, तो आप लगाएंगे भारत। भारत जी ट्वेंटी और एससीओ की स्थापना मतलब जो अध्यक्षता है वो सन 2023 में कौन करने जा रहा है? अपना प्यारा भारत। तो डियर ये थी एससीओ के बारे में जानकारी। दो महत्वपूर्ण संगठन कर लिया अपन ने, ब्रिक्स, ब्रिक्स पढ़ लिया है और अब हमने कर लिया एससीओ। देखिए आप डायग्राम से भी चीजों को कर सकते हैं। आप ब्रिक्स लिखें और ऐसे करके कि भाई विश्व अर्थव्यवस्था को दर्शाता है। देन आप लिख सकते हैं Brazil, Russia, Russia, India, China, South Africa, ऐसे करके आप डायग्राम से याद रखेंगे ना तो आपको चीजें अच्छे से लॉन्ग टर्म तक आप अच्छे से माइंड में उसको स्टेबल कर पाएंगे। जैसे भी आपको अच्छा मतलब जैसे भी आपको इजी लगे आप वैसे कर लेना, वैसे इतना हार्ड नहीं है, मैंने वैसे भी बता दिया। बी से Brazil, Russia, India, China, South Africa. संकल्पना बता दी कहाँ पर कहाँ पर इसके संगठन हुए बाईस में, मतलब सम्मेलन बाईस में कहाँ पर हुआ, तेईस में कहाँ पर हुआ, और रिक्स, रिक्स से आर आई सी से ये R B R I C S कैसे बना वो भी मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। चलिए अब नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट लेते हैं हम डियर डियर डब्ल्यू एच ओ। क्या? W H O, World Health Organization. यहाँ से डायरेक्ट इसकी स्थापना से क्वेश्चन बनता है। फुल फॉर्म तो नहीं पूछते हैं क्योंकि हम सभी को पता है। डब्ल्यू से क्या? वर्ल्ड, एच से हेल्थ और ओ से organization, तो अपन लगा ही देंगे, ठीक है। लेकिन बात करते हैं डियर स्थापना की। अगर आपसे पूछे कि भाई डब्ल्यू एच ओ की स्थापना बताइए कब हुई थी, और यहाँ से डियर कई बार क्वेश्चन बने हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो आपको ध्यान में रखना है सात अप्रैल 1948 को। कब डियर डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी? सात अप्रैल 1948 को। और विश्व स्वास्थ्य दिवस भी कब मनाया जाता है? तो आपको ध्यान में रखना है सात अप्रैल को। इससे दो क्वेश्चन बन गए। डायरेक्ट पूछ ले कि भाई विश्व स्वास्थ्य दिवस बताइए कब मनाया जाता है, सात अप्रैल को, आठ अप्रैल, आठ अप्रैल को, नौ को या दस को। तो आप की अगर आपको स्थापना याद है ना तो आप वैसे भी लगा देंगे कि भाई सात अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी, तभी से क्या मनाया जाता है, स्थापना दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है। बात करते हैं डियर हेडक्वार्टर की, क्योंकि जो हेडक्वार्टर है, जैसे कि मैंने अपना आपको एस सी ओ का कराया, ब्रिक्स का इसका करा रही हूँ अभी, किसका, डब्ल्यू एच ओ का करा रही हूँ, तो और जैसे बात करें नाटो की, तो जो ये महत्वपूर्ण संगठन होते हैं इसके हेडक्वार्टर से भी डियर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो साथ साथ हम स्थापना के साथ साथ क्या कवर कर रहे हैं, हम हेडक्वार्टर को भी कवर कर रहे हैं। तो आपको हेडक्वार्टर भी साथ साथ अपने याद करते हुए चलना है, क्योंकि अभी डियर ये बाद में चीज़ें रिपीट भी होंगी। जैसे अगर करंट में कोई क्वेश्चन आया डब्ल्यू एच ओ से, तो मैं वहाँ पर भी आपको साथ साथ कवर करवाते हुए चलती हूँ, वहाँ पर भी बताती हूँ स्थापना कब हुई, हेडक्वार्टर कब हुआ। तो डियर हम बार बार चीज़ों को पढ़ते हैं ना, तो चीज़ें ऑटोमेटिकली माइंड में बैठना शुरू हो जाती है। देखिए काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि मैम, और जब मैं लाइव क्लास लेती हूँ या फिर अपना सैटरडे वार्ता रखती हूँ, तो उसमें कई बच्चों की क्वेरीज होती है कि मैम हम भूल जाते हैं, हमें या, याद नहीं होता है, और अगर याद हो भी जाता है तो थोड़े दिन बाद भूल जाते हैं। तो डियर वो सभी के साथ प्रॉब्लम होती है, उसको आप इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, उसको बार बार रिवीजन करके ही हम इम्प्रूव कर सकते हैं, तो चीज़ें ऑटोमेटिकली बैठना शुरू हो जाती है। देन हम थे यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ पे, इसकी फुल फॉर्म देखी वर्ल्ड हेल्थ Organization, स्थापना कब हुई, सात अप्रैल 1948 को, और हेडक्वार्टर कहाँ पर है डियर, जेनेवा में। अभी आपके लिए एक होमवर्क का क्वेश्चन है, आप मुझ, आप मुझे बताएंगे डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में हेड कौन है। ये आपके होमवर्क का क्वेश्चन है, तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर देना है। क्या डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में आपको हेड बताने हैं कौन है। अब बात करते हैं डियर यू एन ई पी की, किसकी, यू एन ई पी की, यू एन ई पी की भी बात कर लेते हैं। यू एन ई पी की अगर हम फुल फॉर्म, क्योंकि डियर यहाँ से फुल फॉर्म से क्वेश्चन बना था तो इसकी हम साथ साथ फुल फॉर्म भी आपको बताते हुए चल रहे हैं। यू एन ई पी की फुल फॉर्म क्या है, United Nation, United Nations Environment Programme. क्या यू एन ई पी की फुल फॉर्म महत्वपूर्ण है, तो आपको याद कर लेनी है। यू एन ई पी की फुल फॉर्म है United Nations environment programme. क्या? यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसकी स्थापना भी डियर काफी महत्वपूर्ण है। State level PCS, Uttar Pradesh PCS में ये क्वेश्चन डायरेक्ट बना था कि भाई एक तो इन्वायरमेंट डे से हर बार क्वेश्चन बनता ही बनता है कि भाई पर्यावरण दिवस बताइए कब मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है चार जून को, पाँच जून को, छह जून को, सात जून को। तो आपको ध्यान में रखना है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। अगर आपसे पूछ ले कि भाई यूएनईपी की जो स्थापना है, इस्टेब्लिशमेंट है, वो कब हुआ, तो डियर आपको ध्यान में रखना है पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को। और डियर ये उत्तर प्रदेश पीसीएस में कई बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो आपको इस पे थ्री स्टार लगा लेना है। ये आपको किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या फिर आप किसी भी स्टेट लेवल पीसीएस के एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, आपको यहाँ से क्वेश्चन पक्का देखने को मिलेगा। मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रही हूँ डियर, ये जो महत्वपूर्ण संगठन की क्लास है ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए लाभकारी सिद्ध होने वाली है। तो सभी को कक्षा में अंत तक जुड़े रहना है, बिल्कुल भी कक्षा को स्किप नहीं करना है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। मैंने हर स्टेट लेवल पीसीएस के पीवाईक्यू सॉल्व किए हैं, मैंने देखे हैं, और जो भी एग्जाम होते रहते हैं वो भी देखती रहती हूँ। उन्हीं के आधार पर डियर मैं ये महत्वपूर्ण जो आज की क्लास है वो लेकर आई हूँ। तो सभी को क्लास को अच्छे से देखना है, ये सिर्फ एक क्लास में ख़त्म नहीं होगा। आज मैंने आठ से नौ लेने का प्रयास किया है, जितना भी मेरे बोर्ड पे डियर संभव हो पाया है मैंने लिखने का प्रयास किया है। एक दो क्लास इसमें और लगेगी तो जितने भी महत्वपूर्ण संगठन है ना वो कवर हो जाएंगे, लेकिन आपको बिल्कुल भी कक्षा को स्किप नहीं करना है, रिक्वेस्ट आपसे यही करूंगी। क्योंकि अगर आप यकीन नहीं है ना, देखिए अगर किसी टीचर पे बिलीव नहीं होता है, यकीन नहीं होता है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप पीवाईक्यू देखें कि भाई ऐसे क्वेश्चन बने भी हैं, organization से क्वेश्चन आते भी हैं या नहीं आते, तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। देखिए टीचर हो या किसी पे भी हमें अंधा विश्वास नहीं करना चाहिए। आपको भी मैं यही सलाह दूंगी कि आप मुझ पे भी अंधा विश्वास ना करें कि भाई जो मैम करा रही है वो सही है। आपको सही कैसे लगेगा या आप सही आपको कब एहसास होगा कि भाई जो मैम करा रही है वो सही है, जब आप पीवाईक्यू देखेंगे। देखिए फैक्ट्स पे जाते हैं, है ना, आपको अच्छे से फैक्ट्स पता होना चाहिए कि भाई यहाँ से क्वेश्चन बन भी रहे हैं या हम ऐसे ही, क्योंकि मैं चाहती हूँ डियर अगर आप एक से आधा घंटा मुझे दे रहे हैं तो आपको उससे लाभ हो, तो आप उसको कैसे मतलब टैली कर सकते हैं, आपको पीवाईक्यू देखने हैं। जब आप अपने कोई से भी एग्जाम के पीवाईक्यू देखेंगे तो आपको यकीन मुझ पर वैसे ही हो जाएगा। मैं आपसे यही कहूँगी कि मुझ पर भी आप अंधाविश्वास ना करें। चलिए अभी बात कर रहे हैं हम United Nation Environment Programme, full form बता दी, इसकी स्थापना कब हुई, पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को। बात करते हैं हेडक्वार्टर की। यूएनईपी का अगर आपसे हेडक्वार्टर मतलब कि मुख्यालय पूछ लिया जाए कि भाई यूएनईपी का हेडक्वार्टर मुख्यालय बताइए कहाँ पर है, तो डियर ये है नैरोबी, नैरोबी केनिया में। चलिए फटाफट से इसकी भी रिवीजन करते हैं। UNEP full form United Nation Environment Programme.
स्थापना 5 जून 1972, headquarter Nairobi Kenya. Clear. Then WHO की भी फटाफट से कर लेते हैं revision. World health organization, W H की full form world health organization, स्थापना 7 अप्रैल 1948, हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में। क्लियर। देन अब बात करते हैं डियर बिम्स्टेक की। मूव करते हैं बिम्स्टेक पर। बिम्स्टेक में अगर डियर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई जो बिम्स्टेक है इसमें शामिल देश कितने हैं, तो डियर देश आपको एक एक देश याद करना है और संख्या भी याद करनी है। बिम्स्टेक में डियर मेंबर जो कंट्री है या शामिल देश है वो है सात। कितने हैं? सात। ये कौन कौन से हैं? भारत, भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल, भूटान और थाईलैंड। डियर ये आपको याद करने ही करने होंगे। जितने मतलब कि बिम्स्टेक में कितने देश शामिल है, ये हैं सात। सात के साथ आपको नाम याद करने ही करने हैं। पहला कौन सा है? भारत। अगर यहाँ से एक बार क्वेश्चन ऐसे बना था बिम्स्टेक का क्या, बिम्स्टेक में क्या भारत शामिल है, तो आपको कहना है यस यस बिम्स्टेक में भारत शामिल है। तो और कौन कौन से देश शामिल है? भारत तो आपको पता चल गया, Sri Lanka third, Bangladesh fourth, Myanmar fifth, Nepal, then Bhutan और थाईलैंड। ये आपको मेंबर कंट्री याद हो गई। बात करते हैं डियर बिम्स्टेक के हेडक्वार्टर की, कि जो बिम्स्टेक है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो डियर इसका मुख्यालय ढाका में। कहाँ पर है? ढाका में। बांग्लादेश की राजधानी है ना ढाका, बांग्लादेश की राजधानी ढाका में जो अपना बिम्स्टेक है इसकी क्या है, इसका हेडक्वार्टर है। बात करते हैं डियर बैठक की कि भाई सन 2022 में बिम्स्टेक की बैठक कहाँ पर संपन्न हुई, तो डियर आपको लगाना है श्रीलंका। कहाँ पर? श्रीलंका। ये चीज आपको डियर अच्छे से याद कर लेनी है। फटाफट इसका भी फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। बिम्स्टेक शामिल देश सात, कितने देश शामिल है? सात। बिम्स्टेक शामिल देश सात, कौन कौन से? भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल, भूटान और थाईलैंड। बात करते हैं हेडक्वार्टर की। हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर ढाका में। बैठक सन 2022 की बैठक कहां पर हुई थी? कोलंबो श्रीलंका में। आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट है डियर डब्ल्यूटीओ। क्या है नेक्स्ट? नेक्स्ट है डियर डब्ल्यूटीओ। इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या है? World trade organization. क्या है? वर्ल्ड ट्रेड organization डब्ल्यूटीओ की फुल फॉर्म है। बात करते हैं स्थापना की कि भाई जो डब्ल्यूटीओ है, डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड organization, इसकी स्थापना मतलब कि इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? तो आप लगाएंगे 1 जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे में। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे में।
बात करते हैं हेडक्वार्टर की कि भाई डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो डियर ये भी आपको ध्यान में रखना है जेनेवा में। डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में। बात करते हैं मेंबर कंट्री की, भाई वर्तमान में डब्ल्यूटीओ की मेंबर कंट्री बताइए कितनी है? 162 है, 163 है, 164 है या 165 है? तो डियर आपको ध्यान में रखना है वर्तमान में डब्ल्यूटीओ की मेंबर कंट्री है 164, 164 देश शामिल है वर्तमान में डब्ल्यूटीओ में। बात करते हैं महानिर्देशक की कि भाई डब्ल्यूटीओ के वर्तमान में महानिर्देशक कौन है? तो डियर ये है नागो नागोजी ओकांजा रबेला। कौन है? नागो, नागोंजी ओका, ओ, ओकांजा रबेला। कौन है? अगेन रिपीट कर रही हूँ, थोड़ा नाम ऐसे ही है, आपको ओकांजा भी याद है ना तो भी आप लगा देंगे, जरूरी नहीं है ऐसा डिफिकल्ट सा नाम है तो अपना अपन को पूरे याद होना चाहिए। ओकांजा भी याद है ना तो भी काम चल जाएगा, पर फिर भी बता देती हूँ नागोंजी ओकांजा रुबेला इसके कौन है? वर्तमान में महानिर्देशक है। चलिए डियर इसकी भी फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड organization, स्थापना एक, एक जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे में, हेडक्वार्टर जेनेवा, मेंबर कंट्री 164, महानिर्देशक ओकांजा। क्लियर? देन डियर बात करते हैं एडीबी की। किसकी बात करते हैं? एडीबी की। एडीबी की डियर फुल फॉर्म क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक। क्या? एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी की फुल फॉर्म है। बात करते हैं हेडक्वार्टर की। एडीबी का डियर स्टेट लेवल पीसीएस में डायरेक्ट हेडक्वार्टर से क्वेश्चन बना था कि भाई जो एडीबी है एशियन, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, और ये काफी इंटरेस्टिंग है। ये है डियर फिलीपींस मनीला में, फिलीपींस के मनीला में एडीबी का हेडक्वार्टर है। आप दो से तीन बार याद करेंगे ना कि भाई एडीबी का भाई मुख्यालय कहाँ पर है, मैडम ने बताया था फिलीपींस के मनीला में, तो ये आपको ध्यान में रखना है। बात करते हैं डियर स्थापना की। स्थापना हुई थी एडीबी की 1966 में, कब? 1966 में। फटाफट से इसकी भी रिवीजन कर लेते हैं dear. ADB Asian Development Bank, ADB full form Asian Development Bank, headquarter मुख्यालय मनीला फिलीपींस, स्थापना 1966। क्लियर? देन मूव करते हैं डियर आज के लास्ट organization पे जो कि है नाटो। क्या? नाटो। नाटो की फुल फॉर्म क्या है dear? North Atlantic Treaty. NATO की फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी। इसमें वर्तमान में देश कितने शामिल है? 31। अगर पूछ ले कि भाई नाटो में वर्तमान मेंबर बताइए कितने हैं या मेंबर कंट्री बताइए कितनी शामिल है, तो आप क्या लगाएंगे? 31। देन डियर स्थापना की बात करें कि भाई नाटो की स्थापना कब की गई थी, और डियर ये भी क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा गया है। नाटो की स्थापना हुई थी 1949 में, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। हेडक्वार्टर की बात करते हैं कि भाई जो नाटो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो डियर आपको ध्यान में रखना है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। कहाँ पर? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। बात करते हैं कि भाई क्या जो नाटो है, नाटो में भारत शामिल है या नहीं? तो डियर नाटो में भारत शामिल नहीं है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। बिम्स्टेक में शामिल है लेकिन नाटो में शामिल नहीं है। चलिए फटाफट से इसकी भी रिवीजन कर लेते हैं। NATO full form North Atlantic Treaty, member country 31, स्थापना 1949। अगर बात करें हेडक्वार्टर की तो ब्रुसेल्स बेल्जियम। क्या भारत इसमें शामिल है? नहीं, भारत इसमें शामिल नहीं है। तो डियर ये थी आज की हमारे जो महत्वपूर्ण organization है उनकी क्लास। तो फीडबैक सभी को जरूर देना है, क्लास आपको कैसी लगी, क्योंकि डियर फीडबैक से ये होता है कि हमें अंदाजा हो जाता है कि हाँ भाई बच्चे क्लास को पसंद कर रहे हैं। और आप और भी कोई जैसे महत्वपूर्ण टॉपिक चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, क्योंकि मैंने पिछली बार जैसे राष्ट्रपति करवाया था फिर भी पूछा था कि भाई आप नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहते हैं, तो दो तीन बच्चों का कमेंट आया था, वो कह रहे थे कि पीएम पे, प्राइम मिनिस्टर पे, प्रधानमंत्री पे क्लास लेनी है, तो उसको भी हम कल की कल प्रधानमंत्री कर लेंगे, क्योंकि आज महत्वपूर्ण संगठन की है, एक क्लास आपको करंट अफेयर की मिलेगी। तो बताना आपको महत्वपूर्ण संगठन की क्लास कैसी लगी। और ऐसे ही ब्लाइंडली मैं अगेन बोल रही ट्रस्ट नहीं करना है आपको, अपने स्टेट लेवल पीसीएस के पीवाईक्यू देखने और देखना है कि भाई महत्वपूर्ण संगठन से क्वेश्चन बनते भी है या नहीं। और आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करें डियर, आप भी टैली कर सकते हैं अपने पीवाईक्यू देख के कि जो मैम क्लास करा रही हैं उनसे हमें फायदा होने वाला भी है या नहीं, क्योंकि अगर आप एक से आधा घंटा इन्वेस्ट करते हैं तो मैं सोचती हूँ कि आपको वैलिड चीज़ें दी जाएँ और जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं वहाँ से ही आपको ये क्लास कराई जाए और उससे आपको लाभ हो। देखिए आधा एक घंटा अगर मैं आपका लूंगी और वहां से क्वेश्चन भी ना आए तो फिर ये तो एक टीचिंग के साथ अविश्वासी हो जाएगा, है ना, क्योंकि बच्चा एक टीचर के साथ तभी जुड़ता है जब उसको विश्वास होता है और उसको लगता है कि हाँ भाई मैडम अच्छी चीज़ें करा रही है और यहाँ से क्वेश्चन बने हैं, तभी टीचिंग का फायदा भी है। तो डियर आपको फीडबैक प्लीज़ जरूर देना है। नेक्स्ट टॉपिक आप कौन सा चाहते हैं, वैसे एक और organization का लगेगा, उसके अलावा आप कौन से टॉपिक पे क्लास चाहते हैं वो आपको कमेंट जरूर करना है। और मैम का एफर्ट अच्छा लगे, मैम का टीचिंग मेथड अच्छा लगे तो आपको क्या करना है डियर, आपको वीडियो को लाइक कर देना है और वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर चैनल अपने channel EPS by Preeti Singh को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। गांव-गांव तक डियर अपनी एजुकेशन की वीडियो जाए, आपकी मैम का यही लक्ष्य है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको कल की क्लास में। शुक्रिया।